गुद्मारिंग स्टोड़ेशन आज हम पढ़ेंगे फूड और पाचन के बारे में कि हमारी बॉडी के अंदर जो हम फूड लेते हैं उसका डाइजेशन किस तरीके से होता है तो हम डाइजेशन प्रसेस भी पढ़ेंगे आज और फूड हम कौन-कौन सी फूड लेते हैं और उसका डाइजेशन किस तरीके से किया जाता है उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे तो देखिए फर्स टॉपिक है आपका वाई नीट वाई वाई वी नीट फूड वाई वाई क्यों वी हमी नीट फूड देखिए इसमें कहा गया है कि हमें फूड जो भूजन भूजन की नीट जरूरत क्यों होती है हमें भूजन क्यों खाते हैं हमें भूजन क्यों लेना ची हम भूजन की जरूरत हमें क्यों है ठीक है वाई वी नीट फूड हमें फूड की नीट क्यों है तो चले उसके बारे में हम जानते हैं कि हमें क्यों नीट है machines need energy to work देखे हर machine को energy चाहिए काम करने के लिए हर एक machine चितनी भी machine है आपने देखा होगा एक जो गगते हैं विगल होता है वो भी चलता है तो petrol, diesel, CNG पर ही चलता है हर एक चीजों को आप उसमें गगते energy दोगे तब ही वो चलता है छोटी से छोटी machine आप एक cycle चलाते हैं जब आप वो cycle आगे की और बढ़ता है तो हर एक चीजों में उसको move करने के लिए energy के जरूरत होती है work करने के लिए for example car gets energy from the burning fuels देखे जैसे आप car चलाते हैं तो car भी students कैसे चलता है उसको energy दी जाती है किसे fuels वागरा से like petrol and diesel students also need energy to work ऐसे ही जो मानव है उनको भी मानवों को भी energy की जरूरत होती है काम करने के लिए study and play कौन सा वाग करने के लिए study करने के लिए work energy चाहिए and play करने के लिए भी उन्हें energy चाहिए get this energy from the food we eat और जैसे cars वगरा को किसे energy मिलता है petrol से डीजल से तो मिल्स को किसे energy मिलता है food से जो कि हम खाते हैं okay food performs many important functions जो food है देखें वो बहुत सरे important functions जो है perform करता है it gives us energy जो food है वो हमें क्या देता है हमें energy सक्ती उरजा देता है okay help us to grow food हमें किसमें help करता है हमें बढ़ने में grow करने में help करता है थर्ड पॉइंट है repairs damaged body parts हमारी body में जो भी damaged part होता है वो हम food की थूँ ही उसको repair कर सकती है और करती है वो जो हमारा repair है वो जो हमारा cover up है वो हमारे food के by foot किया जाता है भोजन के द्वारा ही हम इसको cover up करते हैं फोर्थ पॉइंट है makes our bones and muscles strong हमारे bones हड्डियों को muscles mass ratio को strong बनाता है कोन बनाता है food without food हम नहीं strong बन सकते हैं तो इसलिए जो food है हमारे लिए बहुत ज़्यादा जुरूरी है keep us fit and healthy फिफ्थ पॉइंट है जो food है हमें क्या रखता है fit and healthy रखता है तो students आप सभी को समझाया कि why we need आप सभी को answer मिल चुका है कि हमें food की need क्यों होती है we need food because it gives us energy helps us to grow repairs damaged body parts makes our bones and muscles strong keep us fit and healthy okay students I hope आप सभी को इसका answer मिल चुका है okay